So hey guys welcome back to my another video. मैं पल्लवी पल्लवी के वॉइस में आप लोग का स्वागत है। तो यहाँ पे आज सपना ने डाला था एक ब्लॉग जिसमें सपना ने ऐसी ऐसी बातें बोली ना कि सामने वाले का छक्का छूट गया। जो सामने वाला इतना उड़ रहा था हवा में, उसको किसी का डर नहीं था। अभी कल तक उसको किसी का भी डर नहीं था, वो हवा से बातें करता था। वो मतलब वो निहायती बेशरम लोग थे, उनको किसी भी चीज़ का शर्म नहीं है कि सामने वाला सौ लोग कमेंट में बोल रहे हैं भाई तू गलत है, तू गलत है, लेकिन वो लोग बंदे दोनों मानने को तैयार नहीं थे। सारी पब्लिक एक तरफ, वो दो लोग एक तरफ। दो लोग क्या दो चार लोग रहे होंगे, लेकिन कोई भी पॉजिटिव कमेंट नहीं आ रहा था। हालांकि आज सपना का जब ब्लॉग आता है, सपना ने उसमें ऐसे ऐसी बातें बोली ना कि जिसको सुनने के बाद देखो एक बार इंसान मतलब सोचने पे मजबूर हो जाएगा कि इस लेडी के साथ इतना कुछ हो रहा है और जो उस सामने वाली लेडी है फिर भी सुधरने का नाम नहीं ले रही है। तो सपना ने साफ बोला, अगर मैं कल को कुछ भी करती हूँ अपने साथ डिप्रेशन में आके तो उसकी जिम्मेदारी ये औरत रहेगी, क्योंकि ये औरत मुरे- मेरे ऊपर इतने गंदे गंदे इल्ज़ाम लगा रही है, लखन को लेके, उस छोटी बच्ची अंशु मुझे लेके, मतलब कि लखन मिलने आए, उनके ग्रुप वाले आए तो इन लोग का कुछ है। इतने गंदे गंदे शब्द उस लेडी ने बताए थे कि लखन आए और उनके साथ उनके दोस्त आए तो उनके घर वालों को पसंद नहीं आए, जिसकी वजह से अंशु को अंशु के घर भेजा गया। तो उस पर स्नैपी बोली, सपना बोली कि देखो इतना घटिया इल्ज़ाम लगाते हुए उसको शर्म नहीं आए, एक औरत होने के बाद भी। और सच बोलूँ जो उनके हस्बैंड है ना, वो उनके अंदर सौ औरतों से भी ज़्यादा औरतपन का गुण है, क्योंकि किसी भी एंगल से आदमी तो मुझे लगते ही नहीं, औरतों की तरह बोलना, औरतों की तरह मटकना, औरत भी उनके आगे शायद कम पड़ जाएगी। तो यहाँ सपना ने बोला कि मेरे ऊपर जो बीती है उसको तो आप समझ नहीं सकते, खुद तो टाइटल लगाते थे आप खुद की, जो सामने वाली लेडी है वो तो टाइटल लगाती थी कि मेरा सास से हो गया झगड़ा, पति मुझे छोड़ के जा रहा था, तो मैं तो आज तक ऐसा टाइटल नहीं लगाई। जो मेरा रियलिटी रहता था मैं वही टाइटल लगाती थी और वही पब्लिक को दिखाती हूँ। और ये बात सही है, सपना जब उसके घर में अच्छा रहता था, खुशहाली रहता था, तो सपना अच्छी चीज़ें दिखाती थी, लेकिन वो जो सामने वाली है अपने घर का ही इज्जत नीलाम करती थी और दूसरे को इतना कुछ बोल रही थी कि इसके अंदर कमी है। तो उन सपना ने साफ बोला, भाई अगर आपको इतना इच्छुक हैं, आप सच में मेरे फैमिली वाले, मेरे ससुराल वालों का भला चाहती हैं, तो जाइए एक बार आप मिल आइए, आपको अच्छे खासे व्यूज़ भी मिल जाएगा और हो ये तो पता चलेगा आपको मेरे ससुराल वालों का कितना चिंता है। मैं कब बोली, आप एक पक्ष का बात नहीं सुनिए, मेरा पक्ष सुन रहे हैं सब लोग, उनका भी सुनना कोई ज़रूरी है कि उनका भी कोई पक्ष सुने। मैं किसी को भी नहीं बोल रही कि मत जाओ, जिसको मन करे जाओ, उनसे बात करो, वो दुखी हैं कि खुश हैं, सारी सच्चाई सामने आ जाएगी। वहीं पे कल सपना के ससुर ने एक स्कूटी खरीदा नया, और वो भी सपना के पास वीडियो नहीं आया था। सपना के लैपटॉप में अंशु का व्हाट्सअप खुला है, ऐसे ही करके कुछ रिलेटेड है, तो जिसकी वजह से सपना को किसी मतलब अंशु को वीडियो भेजा गया, तो वो वीडियो सपना के लैपटॉप में खुल गया, जिसकी वजह से अंशु सपना बोली देख लो कितनी खुशियाँ सब मना रहे हैं, मेरे यहाँ आने का कोई भी किसी को गम नहीं है कि एक बार चलो बच्चे के लिए ही कॉल करके कोई पूछ ले कि हाँ बच्ची है उसको पूछ लो, छोटी छोटी नातनी है कि हमेशा बाबा आजी के साथ खेल रही थी, लेकिन बच्चियों को भी नहीं पूछा जा रहा है। वहीं पे ये भी सपना ने बोला कि जो भी प्रॉपर्टी है ना, सपना के आने के बाद सारी प्रॉपर्टी बनी है, वो भी यूट्यूब के कमाई से। बोल रही थी इसके पहले उन लोग के पास क्या था, वही घर था, और जब यूट्यूब पे अच्छा खासा पैसा आने लगा उसके बाद से ये सब जो तूल तलाम फलाना ढिमकाना उन लोग का दिख रहा है सब यूट्यूब के पैसे से। फिर भी देखो सच सपना जो है ना बिना कुछ लिए बस अपना कपड़ा ली, ज़रूरत का सामान ली, वहाँ से निकल गई। कोई भी लड़की रहती बोलती पूरा मुझे जो मेरे कमाई का है मुझे पहले हक दो, मैं फिर वहाँ से आऊँगी। लेकिन सपना को क्या था, मेंटल पीस चाहिए था, शांति चाहिए था कि मुझे शांति चाहिए, बाकी मुझे कुछ नहीं चाहिए। सपना ने उस लेडी के लिए और एक शब्द और बोला कि देखो आप अंशु से भी जाके मिल सकती हैं, और अंशु के लिए सपना बोली देखो अंशु मेरे लिए कभी मेरे तरफ से नहीं बोलेगी, क्योंकि अंशु सपना के भाई की लड़की है, तो ज़्यादा सच्चाई तो ये है अंशु उन्हीं लोग की तरफ बोलेंगी, क्योंकि अब जो उनकी माँ बोलेगी वही बोलेंगी, अंशु मेरे तरफ से कभी भी खुल के नहीं बोल सकती। उसके पीछे भी देखो एक कारण है कि माँ बाप का के खिलाफ बच्चे नहीं जा सकते, जो माँ बाप बोलेंगे वही बोलेंगे। देखो सपना जो है ना सच बोलती है, बोलती है जैसे मेरे फैमिली वाले मेरे तरफ से बोल रहे हैं तो वैसे जो सपना के ससुराल वाले हैं वो उनके तरफ से बोलेंगे, सबका अपना अपना अलग है। तो उसके बाद रेणु शर्मा के जो पति भौकाल मार रहे थे इतना कि भूत करवा दूंगा मैं, मैं भूतों से खेलता हूँ, मैं भूत करवाता हूँ, चुड़ैल मेरे इशारों पे नाचती है, तो बहुत सी चीज़ें बोल रहे थे, मैं एफआईआर से नहीं डरता, मैं केस से नहीं डरता, मेरा यहाँ पहुँच है, टाइम आने पे मैं सारी चीज़ें लाऊंगा, या कर दूंगा, वाह कर दूंगा, सारी चीज़ें अपना फेंकम फाकी मचाए थे। लेकिन जैसे सपना का ये वीडियो आता है कि मैं कुछ भी करती हूँ, मेरे जाने के बाद सारी जिम्मेवारी इन लोग के ऊपर आएगी, मेरे मेरे साथ अगर कुछ भी कल को होता है। तो उसके बाद इन लोग दोनों पति पत्नी का हवा हो गया गुल। अब हवा गुल होते ही इन्होंने एक वीडियो डाला जिसमें ये माफ़ी मांग रहा था बंदा, लेकिन इस बंदे के सर मुंह फेस पे होता है ना कि शर्म नाम की चीज़ नहीं था, स्माइल पूरा फेस पे था, जैसे लग रहा था कि सपना पे एहसान कर रहा है। बोल रहा है देखो भाई ये मेरा ऐसे ही मेरा फेस है, मुझे बहुत तकलीफ़ होता है, सामने से तकलीफ़ दिखता है तभी मेरा थोड़ा फेस वैसा बनता नहीं, तो मेरा फेस ऐसा ही है।
और मैं मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ। उनकी वहीं पे वाइफ भी बोल रही, मैं वाइफ आपकी, आपसे माफ़ी मांगती हूँ सपना, मेरा दिल दुखाने का मतलब नहीं था, मैं अपना एक बात रखी थी, एक अपना ओपिनियन दी थी। और मैडम लाज पर्दे की बात करती है, मैडम बिना दुपट्टे के ही वीडियो बना रही थी, मतलब दुपट्टे बिना तो सब वीडियो बनाती है, लेकिन वो मैडम पर्दे की बात करती हैं, जीन्स टॉप भी पहनती है मैडम, सब पहनती है, लेकिन सपना पे भर भर के इल्ज़ाम की पर्दे में नहीं रहती, घूंघट में नहीं रहती। जहाँ तक मैडम का बहुत कुछ कहना था सामने वाले का, तो वहाँ पे और वो जो लोग हैं ना, इतने गिरे हुए लोग हैं, जब वो लोग वीडियो बना लेते हैं ना तो बोलते हैं इंटरटेनमेंट के लिए वीडियो बनाए हैं, आप लोग को मज़ा आए, किसी के दुख का मज़ा नहीं उड़ाया जाता। हाँ, नॉर्मल झगड़ा लड़ाई किसी के घर का चल रहा है तो उसको एक बार बोल सकते हैं कि मज़ा आ रहा है, लेकिन किसी के दुख में आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं कि मुझे मज़ा आ रहा है। तो देखो दोनों पति पत्नी घुटने दिए हैं टेक, और उनका ये कहना है कि हमारे ऊपर केस करना है, आप कर दीजिए, ले मैं आपसे दिल से माफ़ी माँगता हूँ। लेकिन सपना ज़रूर एक्शन लेगी, क्योंकि वो लोग ने अपनी नीचता की सारे हदें पार कर दिए थे। होता नहीं कि इंसान रुक जाए, लेकिन वो लोग रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। तो मैं तो ये बोलूँगी सपना को कि आगे बहुत सी कठिनाई ज़िंदगी में आएगी, तो आप इतना मत हारिए, आप आप इतना बड़ा कदम उठा ली हैं खुद के दम पे, तो आगे भी ऐसे ही आप हिम्मत दिखाइए, क्योंकि आपकी बच्चियों का ना, बच्चियों का सोचिए, माँ के बिना बच्चियों का कोई भी दुनिया में नहीं होता। ये रियल सच्चाई, जब आप हैं, अभी आप हैं तब उनके दादा दादी नहीं बच्चों को पूछ रहे हैं, तो अगर आप कभी ऐसा कदम उठाने का सोच रहे करेंगी तो बच्चियों का क्या होगा। तो समझ लीजिए, मैं आपको बस ये राय दे रही हूँ, अगर मेरी वीडियो आप देखें तो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो पसंद आई तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। बाय दोस्तों, रखिए अपना ख्याल।